Welcome friend, आपके ही अपने YouTube channel dream cricket guru में आज हम बात करेंगे जो मुकाबला होने वाला है आ, मेलबर्न स्टार और सिडनी सिक्सर के बीच में, इसके बारे में डिटेल से इस मुकाबले के बारे में इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। लेकिन दोस्तों यदि आप अभी तक चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और दोस्तों आपको एक काम करना है, वीडियो को लाइक जरूर करना है, आप लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और जो भी भाई हमारा चैनल पर नया है और जिसने हमारा Telegram channel ज्वाइन नहीं किया, ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि आफ्टर टॉस जो आपके लिए कंफर्म विनिंग टीम मिलती है ना, वो टेलीग्राम पर ही मिलती है। आप देख सकते हो दोस्तों, ये मुकाबला मैंने कल का प्रोवाइड कराया था, तो इसमें भी हमारे बिल्कुल सही परफेक्ट टीम बैठी थी विद कैप्टन वाइस कैप्टन। तो आप ऐसी ही टीम चाहते हो दोस्तों, बेहतरीन टीम चाहते हो तो आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा दोस्तों। लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आ, मिल जाएगी। तो चलिए हम बात करते हैं दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आ, वेन्यू के बारे में। तो आप वेन्यू के बारे में यदि चर्चा की जाए तो आप यहाँ पर देखोगे आ, कि मेलबोर्न क्रिकेट ग्राउंड मेलबोर्न में मुकाबला खेले जाने वाला। दोस्तों आमतौर पर एक अच्छा विकेट माना जाता है बल्लेबाजी के लिए। लगभग आप यहाँ पर एवरेज देखोगे 160 165 के आसपास स्कोर, एवरेज स्कोर देखने को मिल जाता है। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हो कि बल्लेबाजी के लिए अच्छा विकेट है। लेकिन दोस्तों दोनों ही टीमों की बॉलिंग में इतना सॉरी बल्लेबाजी में इतना दमखम नहीं है कि दोस्तों वो 200 और 200 के आसपास आपके लिए स्कोर देखने को मिले। यहाँ पर आप देखोगे वेन्यू पर टोटल 62 मुकाबले खेले गए, इनमें से पहले बल्लेबाजी करते हुए 29 मुकाबले और सेकंड बल्लेबाजी करते हुए 32 मुकाबले विन किए हैं। बात करें दोस्तों फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर के बारे में, तो जैसा कि मैंने बताया था 160 यहाँ पर फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर है। और यदि हाईएस्ट टोटल आप देखोगे तो 273 मेलबर्न स्टार्स ने बनाया था। जी हाँ दोस्तों, जब इनकी बल्लेबाजी बहुत अच्छी चल रही थी, जी हाँ दोस्तों बहुत अच्छी बल्लेबाजी चल रही थी। इस सीजन में भी शुरुआत का जो मुकाबला खेला था ना दोस्तों, उसमें इन्होंने अच्छा स्कोर किया था, वो भी मैं आपके लिए दिखाने वाला हूं। आप बात की जाए दोस्तों वेन्यू पर स्कोरिंग पैटर्न के बारे में, तो आप यहां पर देखोगे 150 और 150 से नीचे 26 बार स्कोर देखने को मिला है, 150 169 13 बार, 172 189 आप देखोगे दोस्तों 18 बार, और 190 एबव दोस्तों आप देखोगे 5 बार स्कोर देखने को मिला है। दोस्तों जहां तक मेरा अंदाजा है तो 150 से एक सौ उनहत्तर तक ही स्कोर देखने को मिलेगा, शायद इससे ज़्यादा स्कोर देखने को ना मिले। हम बात करेंगे दोस्तों वेन्यू पर रिसेंट खेले गए मुकाबले, 3 जनवरी को मुकाबला खेला गया था। मेलबर्न रेनेगेड्स ने आप देखोगे 141 बनाए थे और इसे आप यहाँ पर देखोगे स्टार्स ने, मेलबर्न स्टार्स ने दोस्तों 108 मात्र बना पाए थे। इसमें आप देखोगे 33 रन से मेलबर्न रेनेगेड्स ने विन किया था। यहाँ पर आप देखोगे स्पिनर ने फर्स्ट इनिंग में मात्र एक विकेट निकाला और जबकि आप देखोगे सीमर्स ने 6 विकेट निकाले। तो सीमर्स आपके लिए इंपैक्ट डालने वाले हैं, इस बात को आप ध्यान में रखकर चलिएगा। सेकंड इनिंग्स में आप देखोगे स्पिनर ने 2 विकेट निकाले और सीमर्स ने फिर 7 विकेट निकाले। तो आप समझ सकते हो कि सीमर्स यहाँ पर इंपैक्ट डालेंगे। आपने देखा टॉम रोजर्स की गेंदबाजी, जी हाँ दोस्तों टॉम रोजर्स की गेंदबाजी देखी होगी, इसमें 5 विकेट टॉम रोजर्स ने निकाले थे 7 में से, और 2 विकेट दोस्तों यहाँ पर मुजीबुर रहमान ने स्पिनर ने निकाली थी। तो दोस्तों कुछ एक गेंदबाजी मैंने आपके लिए रेखा जोखा बता दिया है। इससे पहले जो मुकाबला हुआ था दोस्तों एक सौ तिरासी रन बनाए थे, इसमें जियो क्लार्क ने दोस्तों 100 किया था। इस बात को आप ध्यान में रखकर चलिएगा, जियो क्लार्क ने 100 किया था और सामने वाली टीम सिडनी सिक्सर जो कि दोस्तों मात्र 145 रन ही बना पाई थी और मेलबर्न स्टार्स ने 38 रन से मुकाबला विन कर लिया था। यहाँ पर भी आप देखोगे स्पिनर ने दोस्तों पहली इनिंग्स में तो बराबर बराबर शेयर किया, लेकिन सेकंड इनिंग्स में आप देखोगे लगभग आधा डिफरेंस आ गया। यहाँ पर देखोगे स्पिनर ने तीन विकेट निकाले और पेस बॉलर ने छह विकेट निकाले। हम रिसेंट टेन मुकाबले आपके लिए दिखा देते हैं। आप देखोगे आ, लास्ट के दस मुकाबले तो स्पिनर ने इकतीस परसेंट विकेट लगभग 26 विकेट निकाले हैं जबकि पेस बॉलर ने 69 परसेंट लगभग अट्ठावन विकेट यहाँ पर पेस बॉलर ने निकाले हैं। तो आप समझ सकते हो कि पेस बॉलर के यहाँ पर दोस्तों बॉल वाला रहने वाला है, तो आप इस बात को ध्यान में रखकर चलिएगा और दोस्तों इसके अकॉर्डिंग ही आप अपनी टीम तैयार करिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं मेलबर्न स्टार्स की संभावित ग्यारह प्लेयर बाई प्लेयर एनालिसिस के बारे में। आप यहाँ पर देखोगे टॉम फार्सर रोजर्स ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे जियो क्लार्क के साथ। आ, इन्होंने तो दोस्तों आप देखोगे यदि पाँच से सात इनिंग्स इनकी हो चुकी हैं, इनमें कोई भी ऐसी इनिंग्स नहीं खेली है जो हमें प्रभावित करे या इन्हें लेने पर आ, मजबूर करे। तो बिल्कुल डेफिनेटली आपके पास ग्रैंड लीग की चॉइस है। अब ग्रैंड लीग की चॉइस क्यों है? क्योंकि दोस्तों आपको ये ओपन करते हुए आ रहे हैं इसलिए ग्रैंड लीग की चॉइस है, अदरवाइज ये चॉइस नहीं होते। आ, तो आप समझ सकते हो दोस्तों ग्रैंड लीग की टीम भी हम यहीं से तैयार करते चल रहे हैं। और जो anurag dewedi के दोस्तों सपोर्टर हैं या उससे ज्वाइन किया है किसी भी तरीके से, मुझे उन पर बड़ी हंसी आती है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, बहुत हंसी आती है। क्या ऐसे बेवकूफ़ आदमी को आप कैसे ज्वाइन कर सकते हो जिसको टीम देना ही नहीं आता, और यूजर कमेंट कर कर बताते हैं भाई तेरी टीम खराब है, तो बोलता है गाली दे रहे हो। अरे यार क्या हद है। तो हालांकि हमें उससे मतलब नहीं है। आप हमारा देखिएगा एनालिसिस देखिएगा, एक बार कंपैरिजन जरूर कीजिएगा। यदि आप हमारे यूज़र हो और आ, हमारे हमारी वीडियो भी देख रहे हो और anurag dewedi की वीडियो भी देखिए, तो आप एक बार प्लीज़ कंपेयर जरूर करिएगा। यहाँ पर जियो क्लार्क इंपोर्टेंट ऑप्शन आपके लिए हो जाते हैं। आपको ए स्मॉल लीग में कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी का अच्छा ऑप्शन प्रोवाइड करा कर देते हैं। आप देखोगे एक सौ एक जो कि इसी वेन्यू पर इन्होंने किया था। उसके बाद भी आप देखोगे अठारह रन, सात रन, तैंतीस रन और बयालीस रन कुछ अच्छी इनिंग से खेलते हुए नजर आ रहे हैं। तो स्मॉल लीग में बिल्कुल डेफिनेटली आप ट्राई कर सकते हो और एक रिस्क लेकर कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी आ, दे सकते हो। उसके बाद आप देखोगे ब्यू वेबस्टर, ब्यू वेबस्टर ने चौबीस रन और दोस्तों जीरो विकेट जो कि इसी वेन्यू पर बनाया था और इनके ही अगेंस्ट बनाया था। तो आप समझ सकते हो ब्यू वेबस्टर आपके लिए शानदार चॉइस हो सकते हैं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की। उसके अलावा भी आप इनका परफॉर्मेंस देखिएगा, फोर्टी थ्री रन, फिर अठहत्तर रन एक विकेट मिला, यहाँ पर आ, विकेट नहीं मिला दोस्तों, यहाँ पर तीन रन एक विकेट और आठ रन एक विकेट, यहाँ पर भी चार रन दो विकेट। तो आपको इंपॉर्टेंट चॉइस ये हो सकते हैं। तो यदि आप चाहते हो दोस्तों तो आपको बहुत शानदार ऑप्शन हो सकता है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का व्यू वेबस्टर। उसके बाद आप देखोगे निक लैरकिन, निक लैरकिन ने स्कोर जरूर किया है आ, जितनी इन्हें बल्लेबाजी मिली है। हालांकि लास्ट मुकाबले में मार्कस स्टोनिस ऊपर आए थे बल्लेबाजी के लिए, निक लैरकिन का आप देखोगे यहाँ पर अड़तालीस रन, नौ रन, चार रन, बारह रन, चौंतीस रन, चार रन और फिर पच्चीस रन। आपको इंपोर्टेंट चॉइस हो सकते हैं निक लैरकिन, आप चाहो तो इन्हें ट्राई कर सकते हो, आप चाहो तो इन्हें ड्रॉप कर सकते हो। उसके बाद आप देखोगे मार्कस स्टोनिस, स्टोनिस का आप देखोगे लास्ट मुकाबले में छह रन इन्होंने बनाए और गेंदबाजी नहीं की। इससे पहले 74 किया था दोस्तों, गेंदबाजी की थी, विकेट इन्हें नहीं मिला था। इससे पहले आप देखोगे दस रन प्लस एक विकेट, चार रन प्लस एक विकेट और यहाँ पर जीरो जीरो दो बार इन्होंने स्कोर आ, कर कर दिया था। तो निक लैरकिन भी, मार्कस स्टोनिस भी आपके लिए ठीक ठाक ऑप्शन है, लेकिन दोस्तों ग्रैंड लीग के रिस्की कैप्टन वाइस कैप्टन आपके पास ये हो सकते हैं। स्मॉल लीग में आप इन्हें ट्राई करिएगा, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी देना है या नहीं देना वो आप अपने से डिसाइड करिएगा दोस्तों परफॉर्मेंस देखकर। उसके बाद आप देखोगे हिल्टन कार्टराइट, हिल्टन कार्टराइट के बारे में बात करें दोस्तों तो इनका देखोगे इन्होंने लास्ट मुकाबले में बीस रन बनाए, एक गलत टाइप हो गया। आ, लास्ट मुकाबले में बीस रन बनाए, आ, फिर ग्यारह रन, छत्तीस रन, बीस रन और दोस्तों यहाँ पर सत्रह, बारह और आठ, तीन स्कोर इन्होंने किया। लेकिन इन्हें मेरे हिसाब से थोड़ा ऊपर बल्लेबाजी के लिए भेजना चाहिए। नंबर चार पर इन्हें बल्लेबाजी कराएंगे ना दोस्तों तो टीम को बिल्कुल डेफिनेटली फायदा होने वाला है, इस बात को मानकर चलेगा, क्योंकि बहुत अच्छे हिटर हैं और दोस्तों रोक कर भी ये बल्लेबाजी कर लेते हैं। लेकिन आपके लिए ये भी ग्रैंड लीग की चॉइस है, स्मॉल लीग में आप इन्हें ट्राई आ, मत करिएगा। कैम्पबेल भी आपके लिए दोस्तों ग्रैंड लीग की चॉइस है, इनके बारे में ज़्यादा बताने से कोई ज़रूरत है नहीं। अब हम बात करते हैं लुक वुड के बारे में। यदि लुक वुड दोस्तों आ, पहली इनिंग्स में गेंदबाजी करते हैं ना तो बहुत इफेक्टिव रहते हैं, लेकिन सेकेंड इनिंग्स में दोस्तों इतने ज़्यादा इफेक्टिव नहीं रहते। हालांकि लेफ्ट आर्मर पेस गेंदबाज हैं, विकेट निकालने के चांसेस हमेशा रहते हैं दोस्तों। आ, पहली इनिंग्स में एक ओवर शुरुआत में करेंगे, एक ओवर मिडिल ओवर्स में करेंगे और ऑलमोस्ट दो ओवर ये डेथ ओवर में करने वाले हैं। आ, तो आपको ये ठीक ठाक ऑप्शन हो सकते हैं, इन्हें आप जरूर ट्राई करिएगा अपनी स्मॉल लीग की टीम में। उसके बाद क्वांटर नाइल, ये डेथ ओवर स्पेशलिस्ट हैं, दस ओवर के बाद लगभग एक गेंदबाजी करते हुए नजर आपके लिए आ जाएंगे। यहाँ पर देखोगे आप आ, जीरो विकेट, फिर एक, एक विकेट यहाँ पर खेले नहीं, यहाँ पर जीरो विकेट, दो विकेट और तीन विकेट। प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बिल्कुल डेफिनेटली इन्हें ट्राई कर सकते हो। और लास्ट मुकाबले में तो इन्हें बैटिंग ऑर्डर में भी प्रमोट किया गया था। उसके बाद एडम जैम्पा, एडम जैम्पा दोस्तों स्पिन ट्रैक नहीं है, शुरुआत के ट्रैक आपने देखे होंगे स्पिनर के लिए मदद कर रहे थे, चाहे वो डॉली हो, एडम जैम्पा हो या राशिद खान हो। आ, कल राशिद खान का लास्ट मुकाबला था तो वो चले गए, खेलते हुए नजर नहीं आएंगे अब राशिद खान। यहाँ पर एडम जैम्पा का आप देखोगे एक विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, जीरो, तीन और दो। शुरुआत के मुकाबलों में जैसा कि मैंने बताया कि इन्हें विकेट मिला और दोस्तों यहाँ पर अभी विकेट आ, नहीं मिले पिछले कुछ मुकाबलों से, मतलब ऐसे दो दो तीन तीन विकेट नहीं मिले, एक विकेट तो मिला है। और लास्ट मुकाबले में दोस्तों एक इंटरेस्टिंग बात हुई थी, आ, लास्ट ओवर करने के लिए आए थे और इन्होंने अश्विन ने जैसा बटलर को आउट किया था ना, एक प्लेयर को आउट भी किया, लेकिन एम्पायर ने उसे not out दे दिया क्योंकि इन्होंने एक्शन ले लिया था ऑलमोस्ट बॉलिंग करने का। तो आपके लिए एडम जैम्पा शानदार ऑप्शन हो सकते हैं। उसके बाद आप देखोगे ट्रेंट बोल्ट, ट्रेंट बोल्ट दो ओवर शुरुआत में करेंगे और दो ओवर ये डेथ ओवर में करने वाले हैं। संभवतः एक ओवर मिडिल ओवर में करते हैं, कर, कर सकते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर डेथ ओवर में सिर्फ एक ओवर करेंगे। और ये बल्लेबाजी आजकल अच्छी कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, रिसेंट दो मुकाबलों में बल्लेबाजी इनकी आई है और इन्होंने अच्छी बल्लेबाजी की है, तो ट्रेंट बोल्ट भी आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकते हैं, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। दोस्तों कोई चेंजेस होगा तो अपडेट मैं टेलीग्राम पर करूंगा, टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। और जिस भाई ने भी हमारे ने दोस्तों आ, वीडियो को लाइक नहीं किया और लाइक कर दीजिएगा। दोस्तों इतनी मेहनत के पीछे सिर्फ आपसे एक लाइक चाहता हूँ, इससे ज़्यादा कुछ नहीं चाहता, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। सिडनी सिक्सर का जॉश फिलिपी, दोस्तों इन्हें स्टार्ट जरूर मिले हैं, चाहे वो 26 हो के 27 का हो, तैंतालीस पचपन स्टार्ट जरूर मिले हैं, लेकिन उसके एक बड़े कन्वर्ट स्कोर में कन्वर्ट नहीं कर पाए। हालांकि 43 और 55 अच्छा स्कोर है, सत्ताईस और 26 के स्टार्ट मिले हैं। विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको बेस्ट ऑप्शन यहाँ पर ये दे सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, बेस्ट ऑप्शन ये दे सकते हैं। और दोस्तों लास्ट मुकाबले इनका बारिश के कारण रद्द हो गया था ब्रिस्बेन हीट के खिलाफ, तो इस बात को आप ध्यान में रखकर चलिएगा। यहाँ पर आप देखोगे जेम्स विंस, जेम्स विंस का आप देखोगे आ, तो इकतालीस रन, उनतालीस रन, छब्बीस रन, तैंतीस रन, लास्ट के चार मुकाबले इनके बहुत शानदार रहे हैं और दोस्तों इन्होंने फॉर्म में वापसी की है, तो जेम्स विंस आपको इंपॉर्टेंट चॉइस हो सकते हैं। आ, जी हाँ दोस्तों, जेम्स विंस आपको इंपॉर्टेंट चॉइस हो सकते हैं। आप चाहो तो इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, आप चाहो तो इन्हें अवॉइड भी कर कर चल सकते हो, लेकिन दोस्तों मैं इन्हें अवॉइड करने की रिस्क तो नहीं लूंगा और ग्रैंड लीग में मेरे लिए अच्छे ऑप्शन है कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के। जी हाँ दोस्तों, उसके बाद डेनियल ह्यूज, ये आपको नंबर तीन पर बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। प्लेयर अच्छे हैं दोस्तों और रुककर खेलने वाले हैं, आपको रिस्की कैप्टन जरूर हैं ग्रैंड लीग के, लेकिन इन्हें ट्राई कर सकते हो। उसके बाद मोसेस हेनरिक्स, हेनरिक्स का दोस्तों आप देखोगे तो फॉर्म नहीं है। यहाँ पर ग्यारह रन का स्कोर किया, आप फिर यहाँ पर दो रन बनाए, रन आउट हो गए थे। एक मुकाबले में बावन किया और एक में चौबीस, सिर्फ दोनों ही मुकाबले इनके अच्छे गए हैं, लेकिन प्लेयर बहुत बड़े हैं। और दोस्तों यहाँ पर बीबीएल के स्पेशलिस्ट भी हैं, इस बात को भी आप ध्यान में रखकर चलिएगा। आप चाहो तो इन्हें ट्राई कर सकते हो, आप चाहो तो इन्हें ड्रॉप कर कर भी चल सकते हो, वो डिपेंड आप पर करने वाला है दोस्तों। आप ट्राई करोगे या ड्रॉप करोगे वो डिपेंड आप पर करने वाला है। उसके बाद यदि बात की जाए दोस्तों यहाँ पर आ, तो आप देखोगे Chris Jordan, sorry Jordan Silk, Jordan Silk हरे ऑलमोस्ट हर एक मुकाबले में परफॉर्मेंस इन्होंने किया है। आप देखोगे छत्तीस रन, इकतालीस रन, जीरो रन, तीस रन, उन्नीस रन, पंद्रह रन, इकतालीस रन, जितनी इनकी बल्लेबाजी आई है ना दोस्तों, इतना इन्होंने परफॉर्मेंस कर कर दिया है। और सेकंड बात दोस्तों इनके बारे में क्या है कि ये बहुत अच्छे फील्डर हैं, तो लगभग दो कैच आप इनके औसत मानकर चलिएगा, इसके लिहाज से लिहाज से आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। अब हम बात करते हैं दोस्तों डेनियल क्रिश्चियन के बारे में। क्रिश्चियन का आप देखोगे ग्यारह रन विकेट नहीं, एक विकेट मिला, इक्कीस रन गेंदबाजी नहीं कराई, सात रन विकेट नहीं मिला, यहाँ पर ही विकेट नहीं मिला, यहाँ पर गेंदबाजी नहीं कराई गई, बल्लेबाजी आई नहीं दोस्तों, यहाँ पर एक विकेट मिला और यहाँ पर आप देखोगे तो तेरह रन उन्होंने। अब दोस्तों ग्रैंड लीग के आ, बहुत रिस्की, जी हाँ दोस्तों रिस्की कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन है आपके लिए डेनियल क्रिश्चियन। स्मॉल लीग में आप इन्हें अवॉइड कर कर चल सकते हो, लेकिन ग्रैंड लीग के रिस्की रिस्की कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन है, तो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई आ, कर सकते हो। उसके बाद आप देखोगे यहाँ पर हेडन केर। हेडन केर का आप देखोगे सत्ताईस रन प्लस एक विकेट, आ, फिर यहाँ पर दो विकेट, फिर दो विकेट, फिर दो विकेट, बत्तीस रन दो विकेट, बयालीस रन एक विकेट और तेरह रन यहाँ पर विकेट नहीं मिला। यदि इनकी बल्लेबाजी आती है ना दोस्तों तो अच्छे बल्लेबाज हैं, बल्लेबाजी अच्छी करते हैं, हार्ड हिटिंग करते हैं। और सेकंड बात दोस्तों, ये गेंदबाज तो हैं ही हैं और डेथ ओवर स्पेशलिस्ट है, लेफ्ट आर्म गेंदबाज हैं, तो डेफिनेटली आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। लगभग सत्रहवा और सॉरी उन्नीस उन्नीसवा और सत्रहवा ओवर ही करते हुए नजर आ जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, या फिर अठारह और बीस ओवर करेंगे, मतलब दो ओवर तो इनके डेथ ओवर में आना ही आना है, वहां पर विकेट मिलने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो बिल्कुल डेफिनेटली आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। सीन एबट, सीन एबट का आप देखोगे एक विकेट यहाँ पर खेले नहीं थे, आ, दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट और तीन विकेट। आ, तो आपको ये भी इंपॉर्टेंट चॉइस है, इनके साथ आप इन्हें ड्रॉप नहीं कर सकते। उसके बाद जॉर्डन, क्रिस जॉर्डन लास्ट मुकाबले में खेले थे दोस्तों, इससे पहले वाला मुकाबला ये आ, नहीं खेले थे, लास्ट मुकाबले खेले थे दोस्तों, लेकिन मैच रद्द हो गया था जैसे मैंने आपके लिए बताया था। आ, और यहाँ पर देखोगे एक मुकाबला खेले थे तो दो विकेट इन्होंने निकाले थे। ये भी प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो, हो सकते हैं दोस्तों, तो डेफिनेटली आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। डेथ ओवर में ये भी गेंदबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। बेन डॉरियस आपको शुरुआत में गेंदबाजी करेंगे, एवरेज गेंदबाज हैं, एक्यूरेट गेंदबाज हैं और सेम कंडीशन जैक्सन बर्ड की है दोस्तों। ये दोनों ही बिल्कुल एक्यूरेट गेंदबाज हैं। एक्यूरेट गेंदबाज मतलब आप समझ सकते हो दोस्तों कि एक ही टप्पे पर ज़्यादा गेंदबाजी करना पसंद करते हैं, वहीं से लेफ्ट राइट मूव कराते हैं, तो आपके लिए ये दोनों एक्यूरेट गेंदबाज हैं, आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। स्टीव ओकीफ इंपोर्टेंट चॉइस हो सकते हैं दोस्तों, एक खेले थे और तीन विकेट निकाले थे। जी हाँ दोस्तों, तीन विकेट इन्होंने निकाले थे, एक इनिंग्स हो गई थी ब्रिस्बेन हीट की, सेकंड इनिंग्स नहीं हुई थी। जी हाँ दोस्तों, तो आप स्टीव ओकीफ को अपनी टीम टीम में ट्राई कर सकते हो। वेन डॉरियस ने भी एक विकेट यहाँ पर निकाला था और जॉर्डन ने भी एक विकेट निकाला था। आ, और दोस्तों यहाँ पर मैं आपके लिए बता दूं, एक विकेट आ, आ, दोस्तों हेडन कैर ने निकाला था, सीन एबॉट को विकेट नहीं मिला था। ये लास्ट मुकाबले का लेखा जोखा है जो कि मैंने आपके लिए टाइप आ, नहीं किया क्योंकि मैच पूरा आ, नहीं हुआ था, तो इसलिए दोस्तों हमने टाइप नहीं किया। और कोई भी चेंजेस होगा अपडेट टेलीग्राम पर मैं करूंगा, प्लीज़ आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अब हम बात करते हैं हमारी टीम के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने आपके लिए एक कॉम्बिनेशन रेडी कर कर रखा है, लेकिन उससे पहले आपने My Fab11 download नहीं किया, डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। दोस्तों डाउनलोड कर कर RAJ123 कोड आप जैसे ही डालोगे आपको हमारी तरफ से सौ रुपये का कैश बोनस आ जाएगा। अब इस पर खेलने के लिए मैं क्यों बोल रहा हूँ, यदि आप एक हाई इन्वेस्टर हो तो आपके लिए लो एंट्री फीस मिल जाएगी, एक से दो मिनट में बैंक विड्रॉ मिल जाएगा, उसके बाद लो कंपटीशन मिल जाएगा। और यदि आप आ, लो इन्वेस्टर हो और पैसा नहीं है तो आप इस पर फ्री में गिव अवे भी ज्वाइन कर सकते हो। आपके लिए ऑलमोस्ट सभी मुकाबलों में आ, फ्री गिव अवे मिलने वाले हैं, तो आप एक बार जरूर से ट्राई कर कर देखिएगा। दोस्तों जो कॉम्बिनेशन हमने रेडी किया है वो आपके लिए मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ। आप देखोगे Jordan Silk, Daniel Hughes, जेम्स विंस, इन तीनों को मैंने ट्राई किया है। दोस्तों इनकी तरफ से विकेट कीपिंग सेक्शन में जॉस फिलिपी को ट्राई किया है। यहाँ पर बल्लेबाजी सेक्शन में मार्कस स्टोनिस और ब्यू वेबस्टर को ट्राई किया है दोस्तों। तो लगभग तीन बल बल्लेबाज इनके हो गए टॉप ऑर्डर के और तीन बल्लेबाज इनके भी हो गए टॉप ऑर्डर के। उसके बाद सीन एबट और हेडन केर, जो कि मैंने अपना कैप्टनसी ऑप्शन रखा है दोस्तों। आप चाहो तो अपने अकॉर्डिंग चेंजेस कर सकते हो। आप जियो क्लार्क को भी आप कैप्टनसी का ऑप्शन यहाँ पर रख सकते हो। वाइस कैप्टन मैंने व्यू वेबस्टर को रखा है, आप जियो क्लार्क के साथ जा सकते हो, अच्छा ऑप्शन है। और आपके लिए जो फाइनल कैप्टन वाइस कैप्टन है वो आफ्टर टॉस टेलीग्राम पर मैं अपडेट कर ही दूंगा, तो प्लीज़ आप टेलीग्राम पर जरूर जुड़ जाइएगा। उसके बाद आप देखोगे यहाँ पर क्रिस जॉर्डन को, लुक वुड को और ट्रेंट बोल्ट को मैंने अपनी टीम में ट्राई किया है दोस्तों। ये कुछ मेरी टीम रहने वाली है अभी फिलहाल की स्थिति में। कोई चेंजेस होगा तो अपडेट टेलीग्राम पर जरूर मिलेगा, टेलीग्राम ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर लेना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।